Rakshabandhan के त्योहार पर जयपुर सेंट्रल जेल में बंद कैदियों को बहनों ने राखी बांधी। आज सुबह से ही सजी धजी बहनें थाली लेकर जेल में बंद भाइयों को राखी बांधने पहुंची। इस दौरान उन्हें जेल परिसर के कड़े सुरक्षा मानकों के बीच से होकर गुजरना पड़ा। अंदर जाने के बाद बहनों ने जेल की सलाखों से बाहर निकली कलाइयों पर राखी बांधी तो दोनों के ही आंखों में आंसू छलक आए। इस दौरान बहनों ने तिलक लगाया, अपने भाइयों की दीर्घायु की कामना की। इधर महिला जेल में बंद बहन से राखी बांधने के लिए भाई भी पहुंचे। जेल में राखी बांधने के लिए बहनों को सुबह से लेकर शाम तक का समय दिया गया था। वहीं महिला जेल में राखी का समय चार से पांच तक का रहा। बता दें कि जयपुर सेंट्रल जेल में फिलहाल 24,402 बंदी हैं, जबकि 19,169 विचाराधीन कैदी हैं। तो राजधानी जयपुर के सेंट्रल जेल की तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं, जहां पर Rakshabandhan के पर्व के मौके पर बहनें अपने भाइयों की कलाइयों पर राखी बांधने के लिए पहुंची हैं। तो आज ये सुबह से ही बहनें पहुंची हुई हैं, उनका इंतजार खत्म हुआ है। भाई जो जेल के अंदर बंद हैं, जिनमें कुछ बंदी हैं तो कुछ का विचाराधीन मामला चल रहा है, इनसे मिलने के लिए बहनें आज दूर दराज के इलाकों से आई हैं, जयपुर पहुंची हैं। और ये सिर्फ जयपुर की जेल का नज़ारा नहीं है, ऐसा प्रदेश भर की जितनी भी जेल है वहां पर कुछ इसी तरह की तस्वीर देखने को मिल रही है। बहनें अपने भाई को रक्षा सूत्र बांधने के लिए पहुंची हुई हैं सेंट्रल जेल, और जेल में जो बंद बंदी हैं, कैदी हैं, उनको राखी बांधने के लिए पहुंची हैं। इसी तरह से जो महिलाएं महिला जेल में बंद हैं, उनसे राखी बंधवाने के लिए उनके भाई जेलों में पहुंच रहे हैं। तो दोनों तरह के नज़ारे देखने को मिल रहे हैं।